हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का Your Agree ट्यूटर में एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां बनाते अपनी एगरी कल्चर की स्किल को और बेवेतर एस्पिरेंट्स, आज की वीडियो में हम कवर करेंगे एगरी कल्चरल करन्ट अफेर जुलाई 2020 को अगर आप चल पढ़ना हैं तो Your Agree ट्विटर नाम से चनल को सब्सक्राइब कर लें और वैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें वीडियो की नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए सभी लेक्चर्स की पीडियाफ आपको वार्सेप ग्रूप और डेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएंगी ग्रूप को जॉइन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं एस्पिरेंट्स पहली न्यूज है वर्ड क्लास स्टेट आफ दा आर्ट हनी टेस्टिंग लैब इनाउग्रेट किया गया आनंद गुजरात में और ये इनाउग्रेशन हुआ वीडियो कॉन्फरेंस के तुरू हमारे एग्रिकल्चर मिनिस्टर से नरेन सिंग तोमर जी के दौरा हनी टेस्टिंग लैब इस्टेबलिस किया गया नेशनल डेरी डेवलेप्मेंट बोर्ट और नेशनल वी बोर्ट के सपोर्ट से ये स्क्रीन सॉट है इनाउग्रेशन डे के वीडियो कॉन्फरेंस का इंडियन काउंसिल आफ एग्रिकल्चर रिसर्च ने 16 जुलाई 2020 को अपना बाननमेवा फांडेशन डे अस्थापना दिवस से लिबरेट किया ICR एक आटोनमस बॉड़ी है जो डिपार्टमेंट आफ एग्रिकल्चर रिसर्च एंड एजुकेशन के अंतरगत काम करता है ICR के अस्थापना सोसाइटी रिस्टेशन एक्ट 1860 के अंतरगत 16 जुलाई 1929 को हुई थी ICR एक आपेक्स बॉड़ी है जो कॉडिनेट करता है, गाइड करता है और मैनेस करता है रिसर्च और एजुकेशन को एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिस्ट्रीज और एनिमल साइंस के फिल्ड में ICR के अंतरगत 102 ICR इंस्टिटूट और 71 एग्रिकल्चर उनिर्सिटीज काम करती है एग्रिकल्चर मिनिस्टर स्रीरेन सिंग तोमर जी ने 25 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फरेंस के थुरू वर्ड बैंक के रिप्रेजेंटेटिव के जाथ मीटिंग की इस मीटिंग में ये डिसाइट किया गया कि गौलियर और चंबल छेत्र का जो बीहड एरिया है उसको एग्रिकल्चर के अंतरगत लाए जाएगा आपसे question पूछा जाए सकता है कि किस छेत्र के बीहड एरिया को एग्रिकल्चर के अंतरगत लाए जाएगा तो आपका answer होगा गौलियर और चंबल रीजन मीटिंग किसके साथ की गई ये भी ध्यान रखना है वर्ड बैंक के साथ Union Cabinet जिसके अध्यक्ष होते हैं Prime Minister उन्होंने एक Pan India Central Sector Scheme को अपने approval दिया है Scheme का नाम है Agriculture Infrastructure Fund इस Scheme के अंतरगत पोस्ट हर्वेस्ट मैनेजमेंट के लिए Medium Long Term के Depth Financial Facilities को प्रोवाइड करा जाएगा जिसमें Interest Subvention और Financial Support भी सामिल होगा Agriculture Infrastructure Fund Scheme के अंतरगत बैंक्स और Financial Institution को लोन देने के लिए गवर्मेंट के द्वारा एक लाग करोंड रुपे प्रोवाइड कराए जाएंगे और ये लोन किन Beneficiaries को मिलेंगे आए इनको देखते हैं Primary Agricultural Credit Society, Marketing Cooperative Society, Farmer Producers, Organizations, Self-Help Group, Farmers वीडियो को पॉस करके आप इन सभी Beneficiaries के नाम को द्यान से पढ़नेंगे देखते हैं अगली न्यूस को A comprehensive exercise for mapping of crops under each of रायतु भरोसा केंद्र has started by आंदप्रदेश आंदप्रदेश के द्वारा परतेक रायतु भरोसा केंद्र पर एक बड़े पैमाने पर crop mapping के exercise सुरू की गई है Crop mapping क्या होता है? GPS data के according, crop की analysis करना crop mapping कहलाता है Central Marine Fisheries Research Institute के according, तमिलाडुराज पहले नंबर पर है fish production में 2019 के data के according Mission Vriksharopan 2020 campaign has been launched by उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश के द्वारा Mission Vriksharopan 2020 अभियान सुरू किया गया Central Marine Fisheries Research Institute ने एक report जारी की है Report का नाम है Annual Marine Fish Landing in India for 2019 इस report के according, भारत का marine fish production पहले की तुला में 2.1% ज़्यादा है हाली में आंदरप्रदेश राजसरकार ने एक नई policy एनॉंस किया Policy का नाम है Renewable Energy Export Policy 2020 इस policy के इंतरगत दूसे राजों तक Power Supply की परमिट दी जाएगी इस policy को implement किया जाएगा NRE DCAP New and Renewable Energy Development Corporation of आंदरप्रदेश Limited के दौरा इस साल 33 नेशनल फिस्ट फॉर्मर डे सेलिबरेट किया गया नेशनल फिस्ट फॉर्मर डे 2020 के थीम थी Gratitudinal Tribute to Fish Former of Nations ध्यान रखेंगे आप exam point of view से important है नेशनल फिस्ट फॉर्मर डे सेलिबरेट किया जाता है Dr. K.H. Ali Khuny और Dr. L.H. Chaudhary की याद में हर साल हम नेशनल फिस्ट फॉर्मर डे सेलिबरेट करते हैं 10 जुलाई को Food and Agriculture Organization ने Hand in Hand Geo-Espatial Data Platform को लाँच किया है Geo-Espatial क्या होता है ऐसा data जो किसी particular location से associated हो उसे कहते हैं Geo-Espatial इस platform पर Food, Agriculture, Socioeconomic और Natural Resources का एक डेटा सेट होगा जो Food और Agriculture सेक्टर को मजबूत करने में मदद करेगा इस platform की help से Poverty, Hunger और Malnutrition को Eradicate करने में मदद मिलेगी COVID-19 महामारी के दोरान Nawadi के दोरा West Bengal राजजी को 1,607 करोन रुपे का credit support प्रोवाइट कराया जा चुका है प्रकास जाबडेकर जो हमारे Environmental Minister है उन्होंने Unique Urban Forest का Innegration किया कैक की ओफिस में Camptroller and Auditor General of India की ओफिस में आईए जानते हैं Unique Urban Forest के बारे में Unique Urban Forest एक एकर में फैला हुआ है और इसकी खास बात यह है कि यहाँ पर एक ऐसा एको सिस्टम है जो मदमक्खियों, पक्चियों और सूच में जीवों और तितलियों के लिए Habitate बनाने में सक्चम है यह तस्बीर है Innegration Day की जिस दिन Unique Urban Forest का Innegration किया गया प्रकास जाबडेकर जी के दोरा बारत सरकार के आतनिर्वर भारत अभियान के सपने को पूरा करने के लिए Seed Bank के स्कीम को लॉंज किया गया है इसका objective है Natural Calamity के दोरान Seed Provide करवाना इस स्कीम के अंतरगत पूरे भारत में District Wise Seed Bank तयार किये जाएंगे 650 Districts में Farmers को लाइसेंस दिया जाएगा Seed Bank चलाने के लिए Farmers को Seed Bank चलाने की Training लोकल किसान विज्ञान के इंदर में दी जाएगी जोरम Mega Food Park इनागरेट किया गया Virtual Conference के तुरू स्रीमती हरसिमरत को और बादल के दोरा मिजोरों के कोलासिब डिस्टिक में इस Mega Food Park के Establish होने पर 25,000 Farmers को सीज़े तोर पर फायदा मिलेगा और 5,000 अस्थानिये लोगों को Employment मिलेगा मिजोरों का या पहला Mega Food Park है इस Mega Food Park में आए दिखने कौन-कौन सी सुविदाएं उपस्थित हैं कोल्ड इस्टोरिस, ड्राइव एर हाउस, राइपिंग चैमबर, मसाले सुखाने की सुविदा और खाद परिश्चर प्रियोक साला हैं बारत सरकार एक Mega Food Park को अस्थापित करने के लिए लगबग 50 क्रौन रूपए प्रवाइड कराती हैं बरतवान में बिभिन राज्यों में 18 Mega Food Park परियोजना है, इनमें से 4 पर काम पूरा हो चुका है ध्यान रखेंगे आप One Nation One Ration Card Scheme Announce की गई Food Minister राम बिलास पासवान के दारा यही स्कीम जून 2020 से प्रभाव में है, इंटर्नल माइग्रेंट्स को सेंट्रल के दौरा मिलने वाली सबसीडीज का सीधा लाब मिल पाएगा One Nation One Ration Card Scheme के तहत राइस 3 रूपीज पर केजी और वीट 2 रूपीज पर केजी की दर से लाभार्तियों को मिल पाएगा One Nation One Ration Card Scheme भारत के 20 राजियों और केंदर साजित परदेशों में अभी काम कर रही है एस्पिरेंट्स आईए देखते हैं कुछ मिस्नीनिस न्यूज को आंदपरदेश सरकार ने राज सेखर रेड़ी के 71 जन दिन को चिन्हित करने के लिए राइथो दिनोत्सों किसान दिवस के रूप में सेलिवरेट किया उडिशा राज ने बलराम नाम की एक यूजना लॉंच की इस यूजना की मदद से COVID-19 के दौरान कठिनाई का सामना कर रहे जो भूमिहिन किसान है उनको बित्य साहता प्रदान की जाएगी उत्तराखंड राज जिने 150 से अधिक लाइकेन प्रजात के एक अनुसंधान केंद्र के रूप में इंडिया का पहला लिचन पार्क बिक्सित किया है डाक्टर परागार चितनिस को नेशनल इंस्टिट्यूट आफ फूड एंड एग्रिकल्चर एन आइफ़े के एक्टिंग डिरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है यह एक इंडियान अमेरिकन साइंटिस्ट है यह पिक्चर है डाक्टर परागार चितनिस की तमिल लाड राज ने एनॉंस किया है कि वो टर्मरिक रिसर्च इंस्टिट्यूट को इस्टेबलिस करेंगे आप से question पूछा जा सकता है किस राज ने टर्मरिक रिसर्च इंस्टिट्यूट को इस्टेबलिस करने का एनॉंस्मेंट किया है तो आपका answer होगा तमिल लाडू अगली news है Canon CS Warrior को 2019 National Award of Excellence for Outstanding Research in Forestry दिया गया और यह award दिया जाता है Indian Council of Forestry and Education के द्वारा यह picture है Canon CS Warrior की केरल ने नारियल मिसन में उद्दमियों की तक्नीकी साहता के लिए एक startup mission और Agri Business Incubation सुरू किया है इसका नाम है Yava ध्यान रखेंगे अब National Fertilizer Limited NFL ने एक Mobile Soil Testing Soil Lab लाँच किया है इसकी मदद से किसान के घर पर ही उसके Soil के सेंपल को टेस्ट किया जाएगा किसी संजीवनी सब्ता महाराश सरकार के दौरा लाँच किया गया है इसमें किसानों को नई तक्नीकी सिखाने में मदद मिलेगी 2010 से 2020 के दौरान Top 10 Countries जिन्होंने अपना Forest Area बढ़ाया है उसमें भारत की रैंक तीसरी है ध्यान रखेंगे आप Dr.Hardswardhan ने Weather Forecasting मौसम पूर्वा अन्वान के लिए हाल ही में एक App लाँच किया है App का नाम है मौसम Experience अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें दोस्तों के साथ चैनल को Your Agree ट्विटर नाम से सब्सक्राइब करें लेक्चर की PDF के लिए WhatsApp ग्रूप या फिटेलिग्राम ग्रूप को आप जाइन कर सकते हैं वहाँ पर आपको लेक्चर की PDF मिल जाएगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Thank you for watching, God bless you all